दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं कि छत में स्टील जो है, स्टील यहाँ बांधने का काम किया जा रहा है। अब जो ये स्टील दोस्तों बांधा जाता है, इसमें स्टील कैसे हमें बांधना चाहिए छत में और ये बांधने का सही तरीका क्या होता है, क्योंकि बहुत लोगों ने मेरे से कमेंट करके ये सवाल भी किया था। और यहाँ मैं आपको एक एग्जाम्पल दूंगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि एक 10 फीट बाई 10 फीट का ये छत है। अब ये 10 फीट बाई 10 फीट के छत में हमें स्टील कैसे बांधनी है वो पहले हम समझेंगे। आगे और भी वीडियो आने वाली है हमारे जो छत में हम स्टील बांधते हैं उसमें बीम कैसे देना है, कितना बड़ा छत होगा तो उसमें कितना बड़ा क्रैंक दिया जाएगा, सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले आज के वीडियो में आपको यही बताऊँगा कि आप देखिए यहाँ से ये ऐसे 10 फीट है छत और ऐसे ये 10 फीट है, ठीक है। तो 10 फीट बाई 10 फीट का जो स्टील हम बांध रहे हैं, तो सबसे पहले यहाँ मैं आपको दिखा दूँ, आप देखिएगा ध्यान से कि ये हमारा एक बीम गया हुआ है। आप देखिए वहाँ मेरा पिलर है, तो एक बीम ये गया हुआ है। इस बीम में आप ध्यान दीजिएगा तो यहाँ देखिए, यहाँ आप ध्यान दीजिएगा कि एक स्टील आपको ये दिखाई दे रहा होगा, दो स्टील टॉप में यहाँ पे दिया गया है, दो स्टील टॉप में है। बॉटम में आप देखिए एक स्टील, सेंटर में एक स्टील और फिर नीचे में एक स्टील, यानी बॉटम में 3 स्टील इस्तेमाल किया गया है और टॉप में यहाँ पे 2 स्टील इस्तेमाल किया गया है। और जो रिंग है, रिंग 8 mm का रखा गया है। सेंटर टू सेंटर जो रिंग की स्पेसिंग दी गई है ये 150 mm यानी 6 इंच की रखी गई है, ठीक है। अब जो ये यहाँ पे बीम में आप देखिएगा कि यहाँ नीचे का जो स्टील है और ऊपर का जो स्टील है, यानी कि जो बॉटम बार है और टॉप बार है, दोनों में यहाँ पे एल मारा गया है, यानी कि डेवलपमेंट लेंथ मोड़ा गया है सरिया को। आप देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, ये नीचे का स्टील हो गया, ये ऊपर का स्टील हो गया, दोनों को मोड़ कर आपस में बांध देना है। दोस्तों ये सभी बीम में आपको देना ज़रूरी है। इससे क्या होता है कि कोई हमारे छत पे लोड पड़ता है, जैसे मान लीजिए कि ये बीम पे बीच में लोड पड़ेगा तो ये क्या होगा, उस कोने से ये उठेगा ऐसे, यहाँ से भी ऐसे उठेगा, ठीक है। तो जब ये उठेगा तो ये अपने जगह से नहीं खुलेगा, यहाँ से हटेगा नहीं, इसलिए यहाँ पे डेवलपमेंट लेंथ दिया जाता है। ये चीज़ आपको जाननी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अब जो हम बात कर रहे थे कि 10 फीट बाई 10 फीट का ये जो छत है, इसमें हमें स्टील कैसे देना है, तो सबसे पहले यहाँ बता दूं कि जो ये स्टील यहाँ दिया गया है ये 10 mm का स्टील प्रोवाइड किया गया है। आप टॉप का स्टील देख लीजिए, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये बॉटम का जो स्टील है ये भी 10 mm का है, ये जो टॉप का स्टील आ रहा है ये भी 10 mm का है, दोनों स्टील 10 mm का दिया गया है। तो यहाँ जो आप छत देख रहे हैं ये two way slab है हमारा। अब ये two way slab क्या होता है, जैसे मैं आपको बताया कि ऐसे ये यहाँ से हम देखेंगे ये 10 फीट है ऐसे, और फिर ऐसे में ये 10 फीट है, तो 10 फीट बाई 10 फीट आप करेंगे तो आपका रिजल्ट कितना निकल के आएगा, एक निकल के आएगा। तो कोई इतना भी बड़ा छत है, आपको क्या करना है, उसको जितना भी बड़ा है, जैसे आप यहाँ से देखिए ये छत है ऐसे और फिर वहाँ से ऐसे, यानी कि 20 फीट ऐसे है ये, और 10 फीट ऐसे है, तो 20 बाई 10 हम करेंगे तो रिजल्ट हमारा निकल के आ रहा है 2। तो अगर 2 रिजल्ट निकल के आ रहा है तो ये हमारा one way slab है, ठीक है। और अगर हमारा रिजल्ट 2 से कम आ रहा है तो हमारा two way slab होता है। तो ये 10 फीट बाई 10 फीट, 10 बाई 10 आप करेंगे तो 1 आएगा, यानी 2 से कम आ रहा है तो हमारा one way slab हो गया। हम ऐसे ही आसानी से निकाल लेंगे, तब अपने छत में डिसाइड करेंगे कि छत में जो सरिया है वो हमें बांधनी कैसे है। तो यहाँ आप समझ गए कि टू वे है, तो टू वे का सिंपल सा मतलब है कि आपको इसमें चारों साइड crank bar देना पड़ेगा। देखिए चारों साइड इधर भी बीम है, उधर भी बीम है, इधर भी बीम है, इधर भी बीम है, और ये छोटा सा एक बॉक्स बन रहा है। तो इसमें चारों साइड अब क्या है, हमारा crank bar यानी जो बेंटअप हम तोड़ते हैं वो जाएगा। जैसे देखिए इस साइड भी L/4 के हिसाब से ये बेंटअप लिया गया है। L/4 क्या मतलब कि हमारा ये 10 फीट का था, अब 10 फीट को आप 4 से डिवाइड करेंगे तो 2.5 फीट, तो 2.5 फीट इस साइड ये देखिए ये जो क्रैंक यहाँ से टूट रहा है ये 2.5 फीट हो गया, यानी यहाँ से और उस बीम तक 2.5 फीट का है, ठीक है। वैसे ही इस साइड भी यहाँ से जो टूट रहा है ये बेंटअप, यहाँ से उस बीम तक कितना 2.5 फीट जा रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हम निकालेंगे। फिर वैसे ही जो सामने का देखिएगा, ये जो क्रैंक आपको दिख रहा है यहाँ टूट रहा होगा सामने जो आप देखिए, तो ये जो क्रैंक यहाँ टूट रहा है तो ये यहाँ से ये और उस बीम तक 2.5 फीट हो गया, ठीक, L/4 के हिसाब से। फिर वैसे ही इस साइड भी ये आप देखिए कि एक जगह से पूरा ये हमारा बेंटअप यहाँ से टूट रहा है, यानी कि यहाँ से लेके और उस बीम तक 2.5 फीट का ये स्पैन हो गया। तो इसीलिए चारों साइड हम सपोर्ट पे क्या कर रहे हैं, crank bar बेंटअप को तोड़ रहे हैं, ताकि जो भी हमारा निगेटिव बेंडिंग मोमेंट होगा हमारे कहाँ बीम पे चला जाए, बीम पे ट्रांसफ़र हो जाए, तो छत जो है हमारा यहाँ से बीच में झुकने का चांस नहीं रहेगा। तो अब इस जो two way slab होता है और ये 10 बाई 10 का जो छत है, इसमें स्टील बांधना कैसे है वो मैं आपको डिटेल में यहाँ बताता हूँ। अब सबसे पहले यहाँ हमें ध्यान ये देना है कि जो हमारा ये क्रैंक बन रहा है, आप देखिए ये क्रैंक का जो पोजीशन है उसके इधर हम ध्यान देंगे। तो ये जो हमारा स्टील है देखिए, ये पहला हमारा जो क्रैंक है ये हमारा क्रैंक बन के बीम के टॉप से जा रहा है। आपको नज़दीक से मैं दिखा दूँगा, आप देखिएगा कि बीम के टॉप से जा रहा है। और वहीं उसके साइड में ये दूसरा जो स्टील आप डालेंगे, ये देखिए बीम के नीचे से आ रहा है इस साइड, और दूसरे साइड आप देखिएगा कि ये फिर यहाँ पे टॉप बन रहा है, यानी क्रैंक ये बन जा रहा है। फिर ये जो स्टील है आप देखिए ये बीम के नीचे से आया और लेकिन इस साइड दूसरे साइड ये बीम के टॉप से क्रैंक बन के जा रहा है, यानी एक स्टील आपका नीचे से जाएगा, दूसरा उस पर क्रैंक बन रहा है। अब देखिए फिर वो नीचे गया, ये क्रैंक बना। इधर आप देखिएगा ये क्रैंक आपका बेंटअप तोड़ा गया है, ये नीचे से बीम ये स्टील चला गया 10 mm का। ये आप देखिएगा कि यहाँ पे ये क्रैंक बन रहा है, ये नीचे से स्टील चला गया, यानी कि आपको ये जो आप देखिए हर एक एक अल्टरनेट पे आपको देना है, ये सेम चीज़ आपको करना है। आप देखिए वहाँ तक आप देख सकते हैं जो बीम का हमारा पोजीशन है वहाँ तक, ठीक है। वैसे ही दूसरे डायरेक्शन में ये तो हमारा हो गया, ये डायरेक्शन एक, और दूसरा मैं आपको दिखाया उसके उल्टा डायरेक्शन ये वाला। अब हमें क्या, ये डायरेक्शन जो था हमारा ये हमें देखना है और उसके अपोजिट वाला ये डायरेक्शन देखना है। तो इसमें हमें क्या करना था, सेम वही चीज़। अब ये स्टील देखिए ये नीचे से जा रहा है, अब देखिए इस साइड में, तो दूसरा ये हमारा यहाँ पे क्रैंक बन रहा है। फिर ये स्टील यहाँ देखिए नीचे से जा रहा है, तो ये हमारा क्रैंक बन रहा है। फिर वैसे ही ये नीचे से जा रहा है, ये क्रैंक बन रहा है, यानी एक एक छोड़ के अल्टरनेट पे आपको क्रैंक देना है। और जो आप ये अब यहाँ पे हम तो ये समझ गए कि स्टील डालना कैसे है, एक एक छोड़ के और हमें एक एक क्रैंक देना है, ठीक है। जैसे आप देखिए ये और ये, और ये जो आपको सेंटर टू सेंटर जो स्पेसिंग है दोस्तों ये 5 इंच की यानी 125 mm रखना है। अगर आप 10 mm का स्टील डाल रहे हैं तो आप 150 mm यानी 6 इंच पे रख सकते हैं, ठीक है। अगर 8 mm का स्टील यूज कर रहे हैं तो आप कोशिश कीजिए कि 100 mm या ज़्यादा से ज़्यादा 125 mm हो, उससे ज़्यादा गैपिंग ना हो, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए ये जितने भी यहाँ पे क्रैंक बने हैं, ये क्रैंक जो है जैसे आप देख रहे हैं यहाँ तोड़ा जा रहा है, तो ये 45 डिग्री पे आपको क्रैंक देना है। बहुत लोग इसमें गलती यही करते हैं, 45 डिग्री पे यहाँ पे क्रैंक रखना है। अब ये जो क्रैंक है, जैसे अब यहाँ आप देखें कि एक ये हमारा स्टील हो रहा है जो टॉप से जा रहा है, ये दूसरा स्टील हो रहा है, क्रैंक जो है टॉप से जा रहा है। अब ये नीचे स्टील गया, अब इसके बीच में आप देखिए कि ये बहुत ज़्यादा गैप हो जा रहा है, तो उस गैप को भरने के लिए यहाँ पे ये देख रहे हैं ये बाइंडर यूज किया गया है, बाइंडर जो यूज किया गया है। अब ये इस छत के लिए जो ये स्टील आ रहा है पीछे से, उसी को यहाँ पे आगे बढ़ा दिया गया है जो कि इसके स्पेस को भर रहा है। अगर मान लीजिए कि वहाँ आपका छत नहीं रहता, दूसरा ये पोर्शन है वहाँ छत नहीं रहता, तो एक टुकड़ा हम लेते हैं जो कि हमारा ये बीम है, बीम के टॉप से वहाँ से आता और यहाँ तक आके वो ख़त्म हो जाता है, यानी कि सिर्फ भरने का स्पेस को ये जो है इसको कम करने का काम करता है हमारा बाइंडर जो होता है। 10 mm का ही स्टील जो बहुत सारे आपके पास वेस्टेज होते हैं, जैसे मैं आपको इस साइड दिखा देता हूँ। इस साइड जैसे आप देख रहे हैं कि उधर मेरा कोई दूसरा छत नहीं है, तो यहाँ आपको आसानी से समझ में आएगी। जैसे कि ये हमारा एक बेंटअप बार हुआ, फिर ये हमारा एक बेंटअप बार हुआ, साइड से दिखा देता हूँ। अब इस दोनों के बीच में आप देखिए कि कितना ये गैप है, लगभग ये आप मान लीजिए कि 6 इंच और ये 6 इंच, 1 फीट का गैप है। तो इतना गैप तो आपको रखना नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा 6 इंच 150 mm रखना है। तो इसमें आप देखिए कि ये एक बाइंडर यूज किया गया है जो कि स्पेस को कम कर रहा है। ये देखिए यहाँ से जहाँ पे हमारा बेंटअप शुरू हो रहा है ये उससे थोड़ा सा पीछे आया हुआ है, और ये कहाँ तक गया है आप देखिए बीम के एकदम टॉप के जो लेवल है, यहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ, एकदम टॉप का जो लेवल है वहाँ तक गया हुआ है। तो इस तरीके से जितने भी हैं देखिए, अब इसके और इसके बीच में ये रहा, फिर इसके और उसके बीच में ये रहा, इसके और इसके बीच में आपको टॉप में ये बाइंडर दिया गया है। अब एक और चीज़ आपको ध्यान ये देनी है कि जितने भी हमारे ये बेंटअप हैं, अब देखिएगा कि जो मैं आपको दिखा रहा हूँ साइड से, आप देखिए जितने भी हमारे ये बेंटअप है, 1 2, फिर यहाँ देखिए 3, इसके सबके नीचे ये देखिए टॉप में, ये टॉप में इतना गैप है, टॉप में आपको इस बेंटअप को सपोर्ट के लिए यहाँ सपोर्ट बार डालना है, जो कि आप देखिए बीम से होते हुए पूरा ये उस बीम तक गया हुआ है, वहाँ तक, ठीक है। वैसे ही आप देखिए यहाँ पे एक है, फिर उसके बाद अगला वहाँ पे है, फिर एक अगला आपके बीम पे चला जाता है, यानी तीन आपका यहाँ पे सपोर्ट बार आएगा। ये जो सपोर्ट बार लग रहा है यहाँ पे, अब ध्यान दीजिएगा, मैं आपको और नज़दीक से दिखा दूँ। ये देखिए, ये जो सपोर्ट बार है, ये एक यहाँ है, अगला वहाँ आप देखिए वहाँ पे है। तो इसके जितने भी crank bar है इसके सपोर्ट के लिए ये डाला जाता है, ताकि आप इस पे चलेंगे या मशीन चलेगी, आप बैठेंगे तो वो यहाँ से दबेगा नहीं। अब देखिए मैं इसको दबा रहा हूँ तो वो आपको दबेगा नहीं, वो यहाँ पे क्या करेगा, उसको मजबूती के साथ उसको सपोर्ट में रखेगा। तो ये एक साइड हो गया, फिर वैसे ही दूसरे साइड भी जितना ये बेंटअप है हमारा, एक ये रहा, फिर अगला हमारा ये रहा, तो ये इस सब के नीचे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये सपोर्ट बार डाला हुआ है, सबके नीचे यहाँ सपोर्ट बार डाला गया है, जो कि चढ़ते हुए उस बीम से लेके और फिर इधर इस वाले बीम तक आ रहा है। तो ये जो ज़रूरी चीज़ें होती हैं वो आपको ध्यान देना है। और दोस्तों जो नीचे का जो स्टील मैं बताया, ये सब जो स्टील है, जो ये हमारा बेंटअप जो स्टील हो रहा था वो देखिए टॉप में बीम के गया है, वहीं ये जो नीचे नीचे जो स्टील ये जा रही थी, ये भी हमारा जो बीम है बीम के बॉटम से जा रहा है, जो ऊपर बीम का टॉप वाला सरिया है उसके नीचे से गया है देखिए। तो ये क्या है, ये नीचे से चला गया, फिर वहीं उसके ऊपर से भी आ गया एक, तो यानी डबल जाल में बन रहा है। जैसे आप देखिए ये हमारा बेंटअप था, अब देखिए यहाँ पे आपको दिखाई देगा, अब देखिए ये टॉप में चला गया, ठीक है। और उसके साइड वाला जो ये स्टील था जो बॉटम में आ रहा था, तो वो मैं दिखा देता हूँ, वो देखिए बीम के नीचे से चला गया, आप देख रहे होंगे वहाँ पे। तो इस तरीके से आपको स्टील बांधना है और जितने भी गैपिंग है सब में आपको बाइंडर डालना है, छोटे छोटे टुकड़े डालिए, उसके गैप को भरिए। जो आपका बेंटअप बार है, जैसे ये बेंटअप बार आप देख रहे हैं ये सब, ठीक है। तो इसके नीचे ये जो सपोर्ट आप देख रहे हैं, ये सपोर्ट आपको लगाने हैं, ठीक है। और ये जो हमारी लाइनें जा रही हैं ये सीधी सीधी आपको नीचे नीचे चली जाएंगी, एक जो है उसके अल्टरनेट एक ऊपर से जाएगी जो कि बेंटअप होगा। तो ये इस तरीके से आपको छत को बांधनी है, तब जाके आपका छत two way slab होगा।